आईए भक्तो, सभी को जैम आतारा आप सभी को एक ऐसे कहानी से रूबरू कराने जा रहा हूं जिस कहानी को सुन कर आप भी अपने नैन अश्क को रोक नहीं पाएंगे और मा तारा के दर्शन को आपका भी मन ललाहित हो उठेगा एक समय की बात है एक मा अपने नौजात सिसु को जन्म देती है और इस दुनिया को छोड़ कर चली जाती है वो बच्चा बच्चपन से ही लोगों के ताने दुख तकलीफ देखते हुए बड़ा होता है किसी के साथ पीछे पीछे पावंधा मा तारा के चड़ों में पहुच जाता है जाने के बाद देखकर मा को रोहने लगता है बिलखने लगता है कि हे मा मैंने ऐसी क्या गलती कर दी कि मेरे सर से मा का आचल छेन लिया अरे मा तो मा होते है ना मा तारा के आँखों से आशू बह जाते है कुछ समय बाद बच्चा कि सोर अवस्था में पहुचता है अचानक उसे एक बुढ़िया माई रास्ते पर भटकते हुई मिल जाती है वो बुढ़िया माई पूस्ती है बेटा तेरा नाम क्या है उसके नए नस्त बहे उठे वो खुद को रोक नहीं पाया उसने उस बुढ़िया माई को गले से लगा लिया और बोला कि मैं क्या आपको मा बुला सकता हूँ बुढ़िया माई बोली आरे मैं तेरी मा ही हूँ तु रोता क्यों है इस दुनिया में मेरे सभी बच्चे है इस अंसार में हर एक विक्ती मेरी संतान है वो बच्चा रोते रोते उससे पूछता है कि मा मुझे कोई कलुआ कोई अनाथ कोई बिन मा का ना जाने किसके सब्दों से बुलाता है मुझे कोई नाम दे दे मा मा तारा तो जगजन्नी है ना वो नाम देती है तुम मेरे कृष्णा और मैं तुम्हारी मैया यश्वदा दोनों एक दूसरे के साथ रहने लगते हैं वो बुढिया माई भिक्षा मांग कर उस बेटे को पढ़ाती है, लिखाती है, बड़ा बनाती है बेटा बड़ा कलक्टर अफिसर हो जाता है शादी करने की बारी आती है, बैवाहिक जीवन जीने की बारी आती है मा से आकर वो बेटा एक दिन कहता है कि मा देख मेरे साथ कौन आया है मैं इसे बहुत प्रेम करता हूँ जैसे तुने मुझे कृष्णा नाम दिया वैसे ही मैंने तिरे लिए एक बहु के रूप में राधा लेकर आया मा प्रशन हो जाती है धूमधाम से साधी विवा हो जाता है कुछ समय बाद उस बुढ़िया की उस मा की सारीरिक इस्थित्री बिगड़ने लगती है तवियत खराब होने लगती है सेवा की बारी आती है बेटा कलक्टर ऑफिसर बन जाता है उसके पास समय का अभाव होता है वो अपनी मा का ध्यान नहीं रख पाता बहु आज के दौर की बहु जो फैसन अपनी जिंदगी अपने ऐसो अराम को जी रही होती है उसे उस बुढ़िया माई की सेवा करने में काफी तकलीफ हो रही होती है ना समय पर भोजन मिलता था ना पानी ना दवा कुछ समय बाद उस नस्वर सरीर को छोड़ कर मा अंतर ध्यान हो जाती है बेटा घर पहुंचता है और बिलक बिलक के रोता है कि मा अरे मैं तो अनाथ था मेरा तो कोई दुनिया में नहीं था मा एक तो ही तो थी जिसने मुझे बेटे का नाम दिया मा की ममता और मैया का प्यार दिया आखिर मिर्स से क्या गलती हो गए कि मुझे छोड़के तु चली गए वक्त रुकता कहा है समय निरंतर चलता रहता है कुछ समय बाद क्रिश्ना की पत्नी गर्वती होती है और उसे पुत्र रत्म की प्राप्ती होती है और कहते हैं ना सतकर्म हमेशा साथ देता है और दुसकर्म हमेशा सताता है उस बच्चे की तबियत नासाज रहने लगती है वो नौजाद सिसू जन्वजाद विकलांग होता है कश्च दुख तकलीफ विमारियों से घिर जाता है पिता कलक्टर होने के बावजूद कुछ नहीं कर पाता है रोधे रोधे मा तारा के दरवार जाता है पतने गोध में बच्चे को उठाए मा तारा के दरवार पहुंचती है जब मा तारा से कृष्णा की नजरे मिलती है जब मा का दीदार होता है उस मूर्थी से आश्कों की धार बहे उठती और आवाज आती है कि बेटा तेरी बहुत याद आती है रे क्रिश्ना इस आवाज को पहचान जाता है कि ये कोई और नहीं मेरी माँ है मेरी बुढिया मा जिसने मुझे पाला पोसा बड़ा बनाया नाम शहर दौलत सब कुछ कमाने के काबिल बनाया वो सब कुछ भूल कर मा के चड़ों को पगड़ कर बिलक बिलक के रोने लगता है कि मा अरे मैं तो पापी था न मैं तो नादान था पूत कपूत हो सकता है माता कभी कुमाता नहीं होती मैंने ऐसी क्या गल्टी कर दी मा कि मुझे छोड़ कर तुछ चली गई ये सभी दृष्षे को उसकी पत्नी देख रही होती है उसकी पत्नी को याद आता है कि जो हमारे घर में एक बुढ़िया के रूप में एक मा के रूप में रह रही थी वो कोई और नहीं साक्षात ममता मई मा तारा थी अपने बच्चों को कभी भी दुख में ना देख पाने वाली मा जगत जन्नी मा तारा थी बच्चे को कृष्णा की पत्नी मा के चर्णों में रख देती है और कान पकड़ के बैठ जाती है कि मा अरे मुझसे गल्ती हो गई मैंने भूल कर दी मा मैं आपको पहचान नहीं पाई लेकिन मुझे आज समझ में आ गया कि मेरी कर्मों की सजा मेरे नौजाद सिशू को मिल रही मुझे माफ कर दो मा दोनों पत्ति पत्नी बिलक बिलक के मा के शरणों में रो रो कर गुहार करने लगे आखिर मा तो मा होती है मा तारा के आखुक से असको की धार रुक नहीं रही थी जिसे अपना बेटा बनाया जिसे अपना बहु माना आखिर उसके पोते की बात थी देखिये भगवान भक्त के लिए और भक्त भगवान के लिए दोनों एक दूजे के लिए है यदि भग अपने स्ने अपने भाव मा के शरणों में भगवान के शरणों में रख दे तो भगवान कभी साथ नहीं छोड़ते इस नस्वर सरीर के काल चक्र में भी और यहां से मुक्त होने के बाद भी मा ममता मैमा रो पड़ी और एक प्रकाश जिसने पूरे मंदीर प्रांगण में रोशनी भिगेर दी बच्चा जो अपाहिज पैदा हुआ था जो अपंग पैदा हुआ था अचानक ठीक हो गया और कृष्णा अपनी कलक्तर की नोगरी छोड़ कर महातारा के प्रांगण में नित्य दिन सेवा करने जाने लगा धीरे धीरे यह सिलसिला चलता रहा बेटा भी बड़ा हो गया पती पत्नी और बेटा दोनो अपने जीवन को महातारा के चर्णों में समर्पित कर दिया आईए भक्तों ये कहानी हम ये सीख देती है कि कभी भी भगवान के चर्णों को नहीं छोड़ना चाहिए अपनी माता पिता के चर्णों को नहीं छोड़ना चाहिए क्योंकि जब दुख में हो बेटा तो मईया रोती है अरे जिसका कोई नहीं होता मा तारा होती है प्रेम्ज वोलिये तारा मईया की है जब दुख में हो बेटा तो मईया रोती है जब दुख में हो बेटा तो मईया रोती है जिसका कोई नहीं होता मातारा होती है जे मातारा अखियों में आसुमया देख नहीं वाती है दुख में हो बेटा तो दड़ी दड़ी आती है अखियों में आसुमया देख नहीं पाती है दुख में हो बेटा तो दड़ी दड़ी आती है मा जगती है हर छन अलाद चैन से सोती है जिसका कोई नहीं होता मातारा होती है जे मातारा जे जे मातारा जे मातारा जे जे मातारा पापियों के पाप मैया पल में मिताती है भक्ती में भाव होतो गले से लगती है प아पियों के पाप मैया पल में मीताती है जे मातारा करुणा मातारा कणकण में होती है करुणा मैं मातारा कण कण में होती है जिसका कोई नहीं होता मातारा होती है जे मातारा जे जे मातारा करन कर दो जे मातारा जा जे जाए जाम